Welcome guys forum M K channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए फोरम एम के चैनल को और पाइए कि किसके फॉर्म कब भरे जाएंगे। सो गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले नर्सिंग पैरामेडिकल फार्मेसी, जहां बिल्कुल आपने सही सुना, इसकी फुल डिटेल 2021 में जो स्टूडेंट एडमिशन लेना चाहते हैं, चाहे वो आपका एएनएम हो, चाहे वो आपका जीएनएम हो, चाहे वो आपका बीएससी नर्सिंग कोर्स हो, या फिर एमएससी नर्सिंग कोर्स हो, या फिर पैरामेडिकल के कोर्स है जो, या फिर फार्मेसी के कोर्स है जो, इन सभी के बारे में हम बात करने वाले हैं कि जो स्टूडेंट 2021 में एडमिशन लेना चाहते हैं गवर्नमेंट कॉलेजेस में, ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेजेस में, और उसके लिए आपको फॉर्म भरना होता है, ठीक है, तो उसके लिए कौन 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 सी योग्यता में होनी चाहिए, ठीक है, और आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, फॉर्म कब भरे जाएंगे, सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आज हम कलेक्ट करने वाले हैं। जैसा कि हमने आपको पहले बोल रखा है कि हर फॉर्म की जानकारी आपको इसी चैनल पर मिलेगी, चाहे वो आपका राजस्थान, मध्य प्रदेश, यूपी, बिहार, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, कोई भी हो, हर स्टेट की जानकारी आपको फोरम एम के चैनल पर ही मिलेगी। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं आज का update. N M, G N M, B S nursing की पहले बात कर लेते हैं कि इनके लिए कौन कौन सी योग्यता में पहले होना चाहिए, या फिर इस 2021 के वर्ष में आपके फॉर्म भरे जाएंगे या फिर नीट के थ्रू ही एडमिशन होगा, उसकी भी जानकारी इसी वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है, तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइज ये है इंडियन नर्सिंग काउंसलिंग का पीडीएफ जो कि आपके लिए अवेलेबल करवाया है हमने। ये कुछ नियम थे, 2013 से ये नियम लागू है जो कि अभी तक मान्य है। सो गाइज अगर आप भी एएनएम, जीएनएम और बीएस नर्सिंग कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हो तो इन नियमों का पालन होना चाहिए, ये योग्यता आप में होनी चाहिए। ये इंडियन नर्सिंग काउंसलिंग का वादा है, ठीक है। इंडियन नर्सिंग काउंसलिंग यानी कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट के लिए लागू है, चाहे आप दिल्ली के हो, राजस्थान के हो, मध्य प्रदेश के हो, यूपी, बिहार, पंजाब, हरियाणा, किसी भी स्टेट के हो, सभी पे लागू होगा। तो इनको रीड कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम, यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि एएनएम, एएनएम प्रोग्राम के लिए आप में कौन कौन सी योग्यता होनी चाहिए गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए, और फॉर्म कब आएंगे वो भी हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो पहला इसमें दे रखा है कि आपकी उम्र मिनिमम 17 वर्ष होनी चाहिए, पहली शर्त, ठीक है। द मैक्सिमम एज आपकी 35, इससे ऊपर नहीं होनी चाहिए, यानी 17 से 35 के बीच में ही आपकी उम्र होनी चाहिए, तब तो आप फॉर्म भर सकते हो। अब बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो इसमें ten plus two pass out मांगा जाता है। बारहवीं पास आउट स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकता है, चाहे वो आर्ट्स का हो, कॉमर्स का हो, ठीक है, साइंस का हो, सभी इसमें अप्लाई कर सकता है। ओके, अगली कंडीशन है कि स्टूडेंट मेडिकली फिट होना चाहिए। मेडिकल फिट यानी कि किसी भी प्रकार के डिजीज़ कम्युनिकेबल इसमें नहीं होनी चाहिए। अगला है इसमें student qualify ten plus two pass out, ठीक है, बस इतना सा ही मांगा गया है आपसे। बारहवीं पास किसी भी स्ट्रीम से, सत्रह से पैंतीस वर्ष के बीच आपकी उम्र हुई होनी चाहिए, आप इंडिया के नागरिक होना चाहिए, बस इतना सा क्वालिफिकेशन आप में होना चाहिए गाइस, तब तो आप एएनएम के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अब आप बोलेंगे सर एएनएम के फॉर्म कब भरे जाएंगे राजस्थान में, यूपी में, बिहार में, ऐसे कमेंट आएंगे। हमको पता है कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट ने हमें फॉलो कर रखा है, ठीक है, क्योंकि उनको फॉर्म की रिक्वायरमेंट है और तैयारी की रिक्वायरमेंट है, तो हम ही बताएंगे फॉर्म कब आएंगे, तैयारी किस प्रकार से करनी है, सारी स्ट्रेटजी हम ही बताएंगे नर्सिंग पैरामेडिकल फार्मेसी फील्ड की। सो यहाँ पर फॉर्म राजस्थान में कब आएंगे हमने पहले बोल दिया, एएनएम के फॉर्म अगस्त में भरे जाते, थोड़ा सा आपको एक्टिव रहना है। यूपी में भी जून मंथ तक एएनएम के फॉर्म आ जाते, एमपी में भी ऑलमोस्ट जून तक आ जाते, महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी जून जुलाई तक फॉर्म आ जाते हैं। बट आपको बिल्कुल भी फिक्र नहीं करनी है, कोई भी फॉर्म आएगा तुरंत आपको इसी चैनल पर अपडेट मिल जाएगी। क्यों? क्योंकि आपने चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस किया हुआ है, तो आपके राज्य की इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं जीएनएम की, जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी। ये डिप्लोमा कोर्स है जी, ओके। ये एएनएम से थोड़ा हाई लेवल का होता है और बीएससी नर्सिंग से छोटा होता है। तो इसमें क्या क्या योग्यता होनी चाहिए? सो गाइज इसके लिए आपकी योग्यता होनी चाहिए सत्रह से पैंतीस वर्ष के बीच आपकी एज होनी चाहिए, ओके। मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात अगर हम यहाँ पर करें तो आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी होना चाहिए गाइज, जी हाँ बिल्कुल। और जनरल ओबीसी से हो तो इतना परसेंटेज आपके होना चाहिए, मिनिमम आप फोर्टी परसेंट मान लो, फोर्टी फाइव मान लो, इतना तो होना ही चाहिए आपके ट्वेल्थ में, ठीक है। अब आप बोलेंगे सर आर्ट्स वाले नहीं कर सकते, कर सकते हैं, बट वो आपके अपने स्टेट की स्ट्रेटजी होती है। जैसे कि राजस्थान, राजस्थान में तो ओनली साइंस वालों को लिया जाता है, मध्य प्रदेश में भी यही है, यूपी में भी ऐसा ही कुछ है, बट कुछ ऐसे स्टेट है जहाँ पर आर्ट्स कॉमर्स वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर तो वैसे पीसीबी लिखा हुआ है, यहाँ देख सकते हो इंग्लिश, और नीचे आप देख सकते हो कि आर्ट्स जिसमें मैथमेटिक्स, बायोटेक्नोलॉजी कुछ ऐसे इंक्लूड किए हुए हैं, ओके। तो बस इतना सा ही क्वालिफिकेशन जीएनएम के लिए रिक्वायरमेंट है गाइज, भर सकते हो गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए। प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो प्राइवेट कॉलेज में आर्ट्स कॉमर्स वाले भी एडमिशन लेने ले सकते हैं जीएनएम के लिए, ओके। इतना सा इसमें इश्यू है। अगला है, थोड़ा सा इसको स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं, ये कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दे रखी है। अगला आता है आपका बीएस नर्सिंग, जो कि एक डिग्री कोर्स है जी, ठीक है। और इसी के लिए अभी नोटिस जारी हुआ था कि एंट्रेंस एग्जाम नहीं होंगे, नीट के बेसिस पर ही इसका एडमिशन होगा। एएनएम जीएनएम के तो आपको पता है कि फॉर्म ही निकलेंगे, बट बीएस नर्सिंग के लिए नीट का एग्ज़ाम लगा दिया गया है, ऐसा सुनने में आ रहा है, ठीक है। और काफ़ी जगह लागू भी हो चुका है काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ में। सो आपको करना क्या है, जो स्टूडेंट, ध्यान से सुनना, जो स्टूडेंट एएनएम GNM करना चाहते हैं तो उनको तो कोई दिक्कत नहीं है गाइज, उनके तो फॉर्म ही भरे जाएंगे। बट जो स्टूडेंट BSC NURSING कोर्स करना चाहता है तो नीट का फॉर्म अवश्य भर दे। हम आपसे यही कहना चाहते हैं, नीट का फॉर्म अवश्य भर दे, क्योंकि 2021 में नीट के थ्रू एडमिशन हो सकते हैं और हो भी रहे काफ़ी सारी जगह। रेकॉन का नाम सुना होगा, रेकॉन में हुआ था अभी, और जिमर में भी लागू हो चुका है। और जैसे जैसे फॉर्म आते जाएंगे, क्या पता राजस्थान में, यूपी में, बिहार में भी ऐसा हो जाए, तो नीट का फॉर्म अवश्य भर देना, हम आपको ये रिकमेंड करना चाहते हैं। अभी हम आपको नोटिस दिखा देते हैं ताकि आपको यकीन हो जाए। सो गाइस, जैसा कि Rajkumari Amrit Kaur college of nursing, ये जो यूनिवर्सिटी है ये हमेशा से एंट्रेंस एग्जाम करवाती थी बीएस नर्सिंग के लिए। बट गाइज आपको यहाँ पर देखना होगा, थोड़ा सा फोकस करना होगा कि यहाँ पर नोटिस जारी कर दिया है बीएस नर्सिंग कोर्स को लेके, ये एंट्रेंस एग्जाम नहीं करवा रही है 2021 से, ठीक है। और बाकी के जितने भी कोर्सेज है, जैसे कि मास्टर एमएस नर्सिंग हो गया, पोस्ट बीएस नर्सिंग हो गया, उनके लिए एंट्रेंस एग्जाम करवा रही है। तो इससे यह साबित होता है कि आपके अपने स्टेट में भी नीट के थ्रू ही लिया जा सकता है, ये चांस है। तो थोड़ा सा इसको आपको दिखा देते हैं, ये देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस है। इस नोटिस में साफ-साफ बताया गया है कि ये जो यूनिवर्सिटी है, ठीक है, no separate entrance exam candidate, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम नहीं करवाएगी। अगर बीएस नर्सिंग कोर्स में एडमिशन लेना है तो नीट का एग्जाम दीजिए और आ जाइए, ठीक है, अच्छी सी रैंक हासिल करके नीट एग्जामिनेशन के थ्रू ही एडमिशन होगा, ये बोला है इस यूनिवर्सिटी ने। अब इसी प्रकार से राजस्थान, मध्य प्रदेश, यूपी, बिहार जितने भी यूनिवर्सिटीज़ है वो भी ऐसा बोल सकती है। तो आपको क्या करना होगा गाइस, अगर आपको सेफ रहना है, सिक्योर रहना है, तो नीट का फॉर्म अप्लाई अवश्य कीजिए ताकि आप सेफ रहो, सिक्योर रहो, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी अगर आपने फॉर्म भर दिया तो। ओके, तो और भी नोटिफिकेशन हम आपको दिखा देते हैं। सो गाइज ये लीजिए एनटीए का नोटिफिकेशन, जो कि नीट का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती है। तो इन्होंने भी साफ-साफ बोल दिया है कि पहले तो नीट का एग्ज़ाम में admission M B B S, B D S, B M S, B S M S, B U M S और B H M S courses में ही होता है। बट 2021 से, ये देखिए 2021 से इंक्लूड, इंक्लूड का मतलब होता है शामिल करना, शामिल कर लिया गया है बी एस नर्सिंग कोर्स को। तो ऐसे में आपको थोड़ा सा अवेयर रहना है, थोड़ा अलर्ट रहना है। हमने आपको काफ़ी बार इन्फॉर्म भी किया है कि नीट का फॉर्म अवश्य भर देना अगर आपको बी एस नर्सिंग कोर्स में एडमिशन लेना है तो, ठीक है। और इसका एग्ज़ाम कब है, 1 अगस्त को इसका एग्ज़ाम दिखाई दे रहा है, ठीक है, 11 लैंग्वेजेस में। तो नीट का फॉर्म अब आप बोलेंगे सर कब भरे जाएंगे, तो हम ये बताएंगे कि कब भरे जा रहे हैं, क्योंकि आपने चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस किया हुआ है। तो नीट का फॉर्म जैसे ही अप्लाई हो जाएगा हम आपको बता देंगे। अगर आपकी अपनी यूनिवर्सिटी अपने राज्य की कोई भी एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाती है बीएस नर्सिंग के लिए, उसकी भी जानकारी हम ही आपको देंगे। हम आपके साथ ऐसे मानो, और तैयारी भी हम आपको करवा रहे हैं। जी हाँ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई शुल्क नहीं है। रोजाना वीडियो हम आपको दे रहे हैं, उसका नाम है JK loan job channel. ठीक है, समझ में नहीं आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, लिंक दिया हुआ है नीचे डिस्क्रिप्शन में, सीधा आप इस चैनल पर जाके तैयारी कर सकते हो। बिल्कुल आपका जो लेवल है ना वो BSC NURSING के अकॉर्डिंग ही बनाया हुआ है, उस प्रकार के क्वेश्चन आप करके सीधा सिलेक्शन पा सकते हो। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। और रही बात पैरामेडिकल की, पैरामेडिकल और फार्मेसी की, सो गाइज अगर 2021 में एडमिशन लेना है तो पैरामेडिकल फार्मेसी के लिए ऐसा यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं बोला है कि नीट के थ्रू होगा, उनके लिए तो अलग से ही एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे। सो गाइज बिल्कुल क्लियर है कि फार्मेसी पैरामेडिकल वालों को नीट के फॉर्म की ज़रूरत नहीं है, इनके लिए अलग से एंट्रेंस एग्जाम हो गए। यहाँ तक कि एएनएम और जीएनएम वालों को भी नीट का फॉर्म भरने की रिक्वायरमेंट नहीं है, इनके लिए भी अलग से फॉर्म जारी होंगे। बट स्पेशली BSC NURSING वालों के लिए नोटिस जारी है कि नीट के फॉर्म के थ्रू एडमिशन होगा, तो नीट का फॉर्म आप अवश्य भर देना। ठीक है गाइस, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने बोला है और आपकी अपनी यूनिवर्सिटी का क्या रिएक्शन रहता है उसके भी अपडेट आपको इसी चैनल पर मिलती रहेगी। सो गाइज कमेंट कीजिए आप कहाँ कहाँ जानना चाहते हो, कौन से स्टेट के बारे में जानना चाहते हो, क्योंकि हमारे पास जितने भी कमेंट है हम आपको बता दें सभी ऑलमोस्ट सभी स्टेट से, तो सभी के ऊपर वन बाय वन करके हम वीडियो बना देंगे। ठीक है, फिर भी आपका स्टेट और कौन सा कोर्सेज के बारे में जानना चाहते हो कमेंट कीजिए, और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तैयारी शुरू कर दो आज से ही।